हलो फ्रेंट्स स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्सी कॉंस्टेबल जी डी अब जब भी ऐसा वीडियो मिलाते हैं तुरंत ही विरोध शुरू हो जाता है जो केंडिडेट्स हमारे 2018 वाले हैं वो कहते हैं कि जब तक 2018 पूरा नहीं होता है औल मेडिकल फिट फलाना तो देखे मैं उनकी बात कर रहा हूं जो हमारे साथी फ्रेश हैं जो उस समय 18 साल के नहीं हुए थे उनको तो मुका मिलेगा वो लोग तो आएंगे और जो हमारे साथी रह गए जो मेडिकल फ आपके पास में यदि कोई concrete evidence है कि किसी center पर medical guideline फोलो नहीं हुई तो उसके लिए भी आप करवाई नहीं कर सकते हैं क्योंकि यदि कोई गलत तरीके से medical में fit हुआ है तो वो उन candidates का उन साथियों का हक मार के fit हुआ है या भरती हुआ है जो medical fit होते हुए भी merit से बाहर हो गए कर रहा है तीनों ही बातें जो है वो गलत है गलत मतलब अन्याय है और अन्याय नहीं होना चाहिए इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कुछ हमारे ऐसे medical points जिसकी वजह से बहुत सारे हमारे साथी जो है वो out हो गए कुछ medical points ऐसे होते हैं जिनका आपको कभी पता नहीं चलता यानि आप 25 साल के आपके उमर हो गई या आपको ये नहीं पता चला कि मुझे फीमोसिस है और जब आप medical में जाते हैं उस समय आपको पता चलता है कि ये तो फीमोसिस है और फीमोसिस या मुझे गाइनेकमेस्टिया है और गाइनेकमेस्टिया से आपको कोई problem नहीं हुई आपको पुश अपस करने में कोई प्राबलम नहीं होई आपको ब्रीफिंग में कोई प्राबलम नहीं होती है गाइनेकमेस्टिया क्या होता है कि जो पुरुशों का जो ग्लैंड्स होती है पुरुशों में महिलाओं की कुछ ग्लैंट्स ग्रंथियां विक्सित हो जाती है पुरुशों के सीने में और पुरुशों का सीना जो होता है वो थोड़ा थोड़ा महिलाओं से रिजंबल होना शुरू हो जाता है ये बहुत बड़ा एक पॉइंट बनता है फिमोसिस जो पैनिस का स्किन है वो पूरी तरीके से पीछे नहीं जाता वो फिमोसिस है तो ये पॉइंट्स ऐसे होते हैं या हतेली में पसीना आता है हतेली में पसीने से कोई प्रॉब्लम नहीं है लेकिन आप मेडिकल में अन्फिट हो जाते हैं क्योंकि आप रस्ती पे चड़ने में प्रॉब्लम होगी आपको आप हत्यार को होल्ड नहीं कर सकते और ये हतेली में पसीदा आने का ऐसा पॉइंट है छोटा सा देसी नुस्का इसका आप इस्तेमाल कर लिए आपके कान में सफेद दाग है आपको कभी नहीं पता चला मुझे सुनने में कोई प्रॉब्लम नहीं है मेरा ओडियो मिट्री मेरा नॉर्मल है या आपका स्किन पे एक आपने टैटू जो था वो आपने एक सस्ता जो होता है जोला चाप उससे रिमूव करवा लिया उनको हम डिसकस करेंगे दोस्तों वर्दी पानी है तो देखिए पूरी मेहनत आपको फिजिकल रिटन प्लस मेडिकल भी आपका उसी लेवल का होना चाहिए इस वार हमारे बहुत सारे साती जो हैं वो मेडिकल में अन्फिट हो गए कुछ हमारे साती देखिए ऐसे भी थे कि जो मेडिकल में कहीं न कहीं प्रोसीजर फोलो नहीं होता है उस वज़े से फिट हो जाते है वो भी मैं आपको बताऊंगा और यदि आपको पता है कि कोई जो मेडिकल में गलत तरीके से फिट हो जैसे एक राजास्तान के कैंडिडेट ने हमें अप्रोच किया है कि उसका एक जानने वाला या एक कैंडिडेट जो है वो कलर ब्लाइंड है वो कभी फिट नहीं हुआ वो 2015 में भी अन्फिट था लेकिन वो इस बार उसने कुछ व्य केस करना चाहता हूं वो भी आपको बताएंगे कि यह आपको पता है कि कोई कैंडिडेट जो है वो गलत तरीके से फिट हो गया है और वहां पर आपका हक मारा जा रहा है तो आप उस हक की लड़ाई लड़ सकते हैं चलिए यहां हम डिसकस करते हैं देखे सबसे पहले तो आ आपकी भरतियां होंगी उसमें आपको फ्रेश मेडिकल में भी फिट का पेपर दिया जाने लगे क्योंकि इस बार भी कुछ सेंटर्स पर फिट का सील लगा के दिया था कॉल लेटर पे तो यदि आगे से आपका क्योंकि इस बार बहुत सारे कोर्ट में ऐसे केसिस चले अगया प्रूफ नहीं है जब डिटेल मेडिकल में आपका मेडिकल होता है तो आपको कोई प्रूफ नहीं दिया जाता तो उसके लिए भी हो सकता है तो इस बार से जब इतने सारे केसिस होंगे एप्लीकेशन लगेंगी तो उस पर अथॉर्टी जो है वो निरना करती है कि इनको fit जो होता है उसको भी ये copy दीजिए तो fit कि आपको copy दी जाती है DME में नहीं दी जाती है अब ये candidate जो है ये देखिए ये unfit हो गए किसमें हो गए ये unfit हो गए क्यूबिटर स्वेल्गस केरिंग अंगल में ये unfit हो गए इनकी सारी मेहनत जो है बेकार हो गई ये कहां का है GC मुझफर पूर CRPF के सेंटर है केरिंग अंगल इनका left 18 डिगरी right 20 डिगरी जबकि ये केरिंग अंगल हमारे फीजियो तेरपिस जो हैं वो 45 दिन का समय लेते हैं उन्होंने कितने ही केंडिडेट्स को exercise करवा के इनका केरिंग अंगल जो होता है ये उसको normal range में वो ले आते हैं यहां तक के केरिंग का नौकनी का स्कॉलियोसिस का ये ऐसे पॉइंट है कि इनको हमारे फीजियो तेरपिस गारंटी लेते हैं कि यदि फिट नहीं होगा तो मैं पूरी फीस लोटा दूँगा उसके लिए हमारे सेंटर पे बच्चे आते रहते हैं एक्सराइज करते हैं और फिट हुए हैं काफी फिट हुए तो आपको दोस्तों ये नहीं लेना है हमेशा याद रखना है ये आपके सारी मेहनत वेकाब अब देखे सब कुछ फिट था मार्क्स भी बहुत अच्छे थे मेरिट भी आ जाता लेकिन ये यहाँ पे आउट हो गए यहीं सारी मेहनत बेकार हो गई अब जो कहते हैं कि ओल मेडिकल फिट से पहले नहीं भरती की बात नहीं करो तो ठीक है ओल मेडिकल फिट करो लेकिन ये जो है साथी हमारे ये छूट गए च्छट गए इनके लिए तो बताना पड़ेगा लिए ये देखे फ्लाट फुट तो ये फ्लाट जो है ये एक्चुली फ्लाट नहीं है लेकिन इसको थोड़ा सा गैप और बना सकते हैं फ्लाट ये डाउटफुल है इसमें रोका जा सकता है और जो डाउटफुल होते हैं उसमें आपको DME में अन्फिट कर दिया जाता है कोशिश हमेशा ये रहनी चाहिए कि DME में ही हम फिट हो जाएं ताकि हमारा बाद में जो अनावशक समय जाया होता है इधर उदर सिविल डॉक्टर के पास में बटकते रहते हैं सिविल डॉक्टर भी बहुत सारे ऐसे होता हैं जो फिटनस नहीं देते प्राइवेट से कई बार गलती से ले लेते हैं तो वो मनने नहीं होता तो ये इसको practice इसका हम नीचे description में लिंक दे रहे हैं हम वीडियो दे रहे हैं कि किस तरीके से हम exercise उसका कर सकते हैं फ्लैक फूट का और वीडियो में ही हम आपको नोकनी का कैसे video हमारे exercise करवाते हैं वो भी दिखा रहे हैं आपको ये ओम देखे ये ओम actually पूरी तरीके से नहीं मिटा इसलिए problem आ गई क्योंकि इसमें कुछ शाही नजर आ रही है अब ये आपको बता देता हूँ कि tattoo की policy है कि tattoo body पर नहीं होना चाहिए अब tattoo body पर क्यो नहीं होना चाहिए तो बहुत सारे candidates ने कहा कि हम case करेंगे tattoo से क्या problem है कि 2015 की medical guideline को ये फोलो किये बिना आपको unfit किया जाता है तो आप case कर सकते हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा re-medical guidelines जो है उसके बारे में भी हम बात करेंगे अब इसको क्या होता है देखे च्छोटा tattoo जो होता है उसके हमेशा surgery होती है अब ये surgery अच्छी quality के surgery हो इस पे stitch लग जाए तो ये fit हो जाएगा लेकिन ये भी आप एदी एक बार unfit होने के बाद करवाते हैं तो उसमें भी unfit कर दिया यदि इसको आप सस्ता जोला चाप से remove करवाते हैं तो ये इतना बड़ा skin पे निशान हो जाता है वो unfitness का कारण होता है उसकी वज़ा आपको बता देता हूँ जब court case होए तो उस पे forces ने ये reply प्रस्तुत किया वहाँ पे बिलकुल scientific region उनने दिया specialist की opinion दी गई कि ये जो है skin यहाँ से कमजोर हो गई है जो skin के layers होती है अंदर तक बताया जाता है कि 7 layers से भी ज़्यादा होती है उस layers में से इनकी 3 से 4 layer जो है आदी से ज़्यादा लेयर इनकी जला दी गई है तो ये layer जो है जलने की वज़े से जब ये high LT में जाएंगे यानि कि जो परवतिये शित्र होता है उचाई वाला इलाका वहां पे वायुदाब आपको पता है कम हो जाता है और वायुदाब कम होने की वज़े से ये यहां से इनका फट सकता है और bleeding शुरू हो सकती है ये ऐसा देखिए हमने खुद देखा है और हमें उस समय 20 साल पहले ये बात नहीं समझाई थी कि ये कैसे फटा कि अपनी duty के दौरान मैंने कश्मीर एडिया में खुद देखा था ये कि एक candidate का जो skin पर गाव था और वो फट गया था वहां से तो हमें ये लगा कि समय चोट लगा लेकिन जब इसका हमने study किया तब हमें पता चला कि वो जो skin वाले problem होती है तो इसलिए दोस्तों कभी भी सस्ते के चक्र में नहीं आए टैटू आपको remove करवाना है छोटा टैटू है तो उसको surgery करवाई और surgery भी अच्छी quality की surgery हो ताकि उसपर keloid नहीं बन जाए क्योंकि आप सस्ता surgery में keloid बन जाता है और keloid भी unfit है ये देखे ये skin problem के वज़े से हो गया तो ये तो उसको कहते हैं कि continental नहीं होना चाहिए कि जनम जात हो बहुत बुराना नहीं हो यदि ये ताजा फंसी बगरा होती है ये fit हो जाती है तो इस प्रकार का भी यदि कोई हो तो कुछ हमारे साथी जो है उनको ये problem होती है ये gym बगरा करने से ये stretch mark आ जाती है ये बहुत सारे message हैं मर पास आते है ये stretch mark जो होते हैं इससे कोई problem आपको नहीं होगी ये यहां होते हैं ये कुछ हमारी बहने जो होती है उनके पेट के उपर हो जाता है pregnancy के बाद में तो वो और जो thighs बगरा जो होती है उस पे हो जाते हैं कमर पे हो जाते हैं candidates के gym बगरा करने से हाइट एकदम से शूट अप होती है उस समय उससे कोई problem नहीं होगी ये देखे foot deformity foot deformity fingers sir please reply में ये point मिला है इनको क्या है foot deformity fingers ये देखे तीन जो है ये छोटी है और ये बड़ी निकल गई अब इसमें भी point मिल जाता है लेकिन कुछ ऐसे points होते है कि वो fit हो जाते है re-medical में लेकिन हमारी कोशिश ये रहनी चाहिए कि हम हमें re-medical नहीं मिले अब ये देखे दोस्तों सस्ते से मिटवाया सस्ते से इसको actually जलाया गया है ये जो tattoo बनाने वाले होते हैं जो गाव देहात में tattoo बनाने वाले होते हैं वो ही लोग ये tattoo हटाते हैं अब इसमें क्या क्या है इसको injection से वो जलाता है तो ये जला हुआ क्या है कि इसको fit नहीं करने का कारण ये होता है कि डॉक्टर का ये मानना है कि जब जाएंगे कम वायुदा बले शित्र में ये प्लेन में इनका ये फट सकता है कितना फट सकता है कितना नहीं फट सकता है मुझे नहीं पता है लेकिन ये ऐसा जो है मैंने खुद फटते वे देखा है कश्मीर एरिया में इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ नोकनी स्टार आपका यह कैंडिडेट को पॉइंट मिला था यह आप लोग हमें जो मैसेज करते हैं पिकसेंड करते हैं यह एक्चुली इनको पॉइंट मिला था अब आप कहेंगे कि इनके तो गैप है तो गैप जादा है या गैप कम है पांच संटिमीटर होना चाहिए तो आप से नहीं नपएगा वो यह बता देता हम आप अपने गुटने में 5 संटीमेटर खुद से नहीं नापना वो फीजियो थेरपिस नापेंगे यह देखें फिंगर लेफ्ट आर एमी फॉर लेफ्ट इंडेक्स फिंगर प्लीज डिप्लाई अबाउट माई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए यदि यह ऐसा होता है तो इसको रिमूव करवा लेना चाहिए यह स्कॉलियोसिस स्कॉलियोसिस का पॉइंट ऐसा है मैं आपको नीचे डेस्क्रिप्शन में एक वीडियो भी दे रहा हूँ यह क्यों मिलता है स्कॉलियोसिस का पॉइंट जो हमारे साथ ह खड़े होते ही, आपका body band होती है, और band होते ही आपको, यह यहां पे lordosis मिल जाएगा, या आपको यह band ज्यादा है, यह point मिल जाएगा, जबकि यह posture है, आपका normal posture और एक luge posture गलत तरीके से खड़े हैं, उसमें point मिल जाता है, अब यह देखें दोस्तों, यह यहां पे इनको unfit क्यों किया गया ये इनको तीसरा निपल माना गया है लेकिन ये तीसरा निपल है या नहीं है क्योंकि ये देखिए ये निपल से जस्ट ऊपर जो है तो ये तीसरा निपल जो होता है ये भी अनफिटनेस का कारण हो जाता है ये कुछ बहनों में भी होता है और किसी मेल में भी यह हो सकता है तो यह दी है तो इसको spin specialist चेक अप करके इसको remove कर दे इसको clear कर दे आपको problem नहीं होगे यह finger का गया यह flat foot flat foot आप अपना normally flat foot कैसे चेक कर सकते हैं आप पानी में बिगोईए उसको किसी newspaper पर रखिए या फर्ष पर सिमेंट वाला फर्ष है उस पर आप देखे पूरा जोर बोड़ी का दे दीजिए यदि इस तरीके से करव बन रहा है तो इसका मतलब आप flat नहीं है नार्मल है आपका अब कुछ candidates हमें पूछते हैं कि पुरानी surgery देखे पुरानी surgery जो होती है या पुरानी चोट होती है वो unfitness का कारण होता है अब 2008 में इनके surgery हुई थी अब इसमें actually इनके पास में papers होने चाहिए तो आप भरती में जाना चाहते हैं वर्दी पहनना चाहते हैं आपका भी कोई पुराना surgery हुआ है चाए वो हरनिया का हुआ है या appendix का हुआ है उसके आपके पास papers होने चाहिए या papers नहीं है तो medical से पह आ गया सस्ता tattoo remove करवाया तो इसमें skin जल जाती है skin जलानी नहीं है हमें हमें वहां से cut करके इसमें इतना काम होता कि ये cut करके इसको remove करवा दिया जाता इसको खेंच के टांके लगा दिये जाते stitch हो जाता और stitch भी अच्छी quality का अच्छा इसका treatment हो जाता है ये fit हो जाते ये एक बहन का point है इनके लिए मैं बता दूँ कि ये fit हो गई है ये कल ही इनका मैसे जाता अब हमें नहीं पता चलता बहुत सारे हमारे साथी देखिए हमें थोड़ी सी शिकायत है हमारे साथियों से कि वो जब उनका re-medical था या final result आने से पहले बड़ी बाते हमसे करते थे क्या होगा कैसे होगा सर मैं fit हो जाओंगा हो जाओंगी सर हम कभी नहीं भूलेंगे आपको आपने मुझे exercise बताया हम मैं fit हो जाओंगा तो हम राजस्तान आएंगे आपसे मिलने के लिए ये हम आपको मिठाई खिलाऊंगा अभी तक देखिए मुश्किल से दो तीन लोगो ये इस पे पैर दबा के प्लास्टिक का जो बैरल रखा हुए है इसको पिछका दिया इन्होंने ये इस पे exercise करती थी है तो जैसे गोड़े के उपर बैठते हैं और यदि आपको कहीं नौक नी है आपका और आपको कहीं घोड़ा मिलता है regular horse riding कर सकते हैं आप तो उससे ठीक हो जाता है अब घोड़ा नहीं मिलता तो ये प्लास्टिक वाली बैरल जो है ये घोड़े का काम करती है ये exercise हमारे पास है बहुत सारी ये देशी exercise भी है फीजियो की exercise भी है और कितने ही साती हमारे fit हो गए लेकिन वो अभी मुश्किल से 20 लोगों ने भी हमें reply नहीं किया क अब ये एक तो ऐसे भी है जो बोलते है सर मुझे वेतन मिलेगा तब चलिए कोई बात नहीं आप वेतन मिलेगा तब तक और हम इंतजार करेंगे पसीना अब ये देखे हतेली का पसीना hyperhidrosis में re-medical दिया है क्या fit हो जाऊंगा अब इसका देखे hyperhidrosis ऐसा है आर्मी में ये बहुत बड़ा point बनता है हथेली में आपको पसीना आता है आपको पैर के तलवे में पसीना आता है आपको बगलों में बहुत ज़्यादा पसीना आता है यानि कि आवशकता से ज़्यादा ये आपको पसीना आता है तो उसका जो है आपको एक देशी जुगार उसका है बहुत इसका skin specialist treatment भी कर देते हैं लेकिन आपके बास इतना समय नहीं है और वो treatment भी ज़्यादा ज़रत नहीं होती हमने बहुत सारे साथ ही हमारे ऐसे हैं कि जो देशी जुगार से वो फिट हो गए जबकि एक बार अन्फिट हो गया था डॉक्टर ने बोल दिया आर्मी डॉक्टर ने उनको बोल दिया बेटा तुम आगे भरती मत देखना या इसका treatment कर वो इसका बर्फ से treatment होता है इसका cement से treatment होता है इसका गाय के गोबर और चूना जो चूना खैनी खाने वाले होते हैं एक अब कुद पता है आपको ये unfitness का certificate आपको मिलता है कल कुछ candidates पूछ रहे थे कि मुझे क्या direct out कर देगा मुझे वीटी लीगू है पैनिस पर तो क्या मुझे direct out कर देगा या मुझे आइमस देगा मुझे refer करेगा देखिए आपको direct out नहीं करते हैं जाया आर्मी में जाएं आप Navy Air Force, BSF, CAPF, दिल्ली पुलिस आप किसी का भी आप भरती देखते हैं direct out तो यदि आपकी उंगली यदि एक कटी हुई है पूरी तरीके से तो भी नहीं करता है आपको unfit जो करते हैं पहली बार में उस unfit का ये देखिए unfit due to region आपको लिख के दिया जाता है ये region 2008 से पह कर जाओ अब देखिए इनका हाइपर टेंशन है हाइपर टेंशन 145 वत्ता सत्यानमा अब 145 आपको खुद को पता है BP कितना होना चाहिए 120 वत्ता अस्ती होना चाहिए अब BP का एक ऐसा पॉइंट है उसमें देखिए एक छोटा सा आपको उधारन बताऊंगा इस SSC Constable GD व आपको वाकई BP है और आप DME के समय यदि आप BP का टेबलेट खाके चले जाते हैं तो आपको देखिए पकड़ में नहीं आता है वो क्योंकि उस समय डाउट में नहीं आता आपका एक बार BP चेक होता है वो नॉर्मल हो गया BP आपका बढ़ने की वज़े ये भी हो जाती है क वहाँ पर आप excitement आपको हो जाता है यूनिफॉर्म देखके हत्यार देखके फ़ाजी गाड़ियां देखके ताम जाम देखके वहाँ पर officers को देखके कि मैं भी ऐसा बनूंगा मुझे भी वरदी मिलेगी excitement के वज़े से BP बढ़ जाता है गवराट के वज़े से BP कम हो जाता ह तो यह 144 यह देखे चार नंबर से तो यह यहां चुका यह कितना होना चाहिए यह 140 और यह 97 वाला जो है यह 90 ही होना चाहिए यह यह यहां तक होगा तो आप फिट होंगे यह उपर नीचे दोनों तरफ है कोशिश यह होनी चाहिए कि हमारा 120 बटा 80 जो है इसके आसपास ही पांच प्लस माइनस ही रहे दस प्लस माइनस रहे तो फिट हो जाएं उसका आप चेक अप करवा के आप अब वह बहन का जो मैं आपको कहानी बता रहा हूं देखिए उन्होंने क्या हुआ जब उनको यह नहीं है उनको सरफ बीपी में उनको पॉइंट मिला था उनको किसी फॉजी बंदे ने उनको सला दे दी कि आप री मेडिकल में आप जाएं तो आप टेबलेट खा कर जाएं वो टेबलेट अब उनको जब पता चला कि री मेडिकल जो है बीपी वालों का तीन से चार दिन तक हो रहा है तो उन्होंने क्या कि वो फॉजी बंदे ने उनको सला दे दी कि आप एक पत्ता टेबलेट जो है पांच साथ दस टेबलेट आप अपने साथ में रखना है और वो टेबलेट लेकर आप रोज एक टेबलेट खाये सुबह नाश्टा करके आपका बीपी पूरे दिन नॉर्मल रहेगा आपका बीपी दो दिन तीन दिन पांस दिन यह भी विशेशगे हैं उनको पता है कि आप लोग कौन सी चाल चलेंगे और वो भी उस तरीके से ही आपका ट्रीटमेंट करते हैं अब यह बहन जो है यह पहले दिन टेबलेट खाके गई इनके पहले दिन की रीडिंग की गई उनको कहा गया कि आप शाम तक बैठिये आप शा अगुलर हमारे टच में थी लेकिन उन्होंने यह बात उन्होंने हमें भी बताई हमने उनको यह बता था कि आप बीपी टेबलेट वैसे तो आप खाके देखिए री मेडिकल में आप पकड़ में आ जाएंगे लेकिन फिर भी ठीक है आप कि किसी ने सला दिया है तो आप ख पास में था इक बहुत यह शांदार आपको बता रहा हूं और ऐसा भी हो सकता है क्योंकि जो लोग फौज में बैटे हुए हैं जो फौज को चला रहे हैं जो आलाफसरान हैं वहाँ पे उनको पता है किस तरह की चालाकी हो सकती है बीपी की दवा जो है वो चेक हो जाती है आप लोग आर्मी की भरती में जाते हैं आपके बैक चेक हो जाते हैं वहाँ पे कौन जो है वो स्टेरोइड्स खाके आए हैं निकाल दो वहाँ पे धेर लग जाता है जब दोड़ फीजिकल होते हैं आर्मी के स्टेरोइड्स के धेर लग जाते हैं यहां तक कि यह ओमनी ज चेक नहीं हुआ प encontramos को फ्रसे डिन उनको वानिक है मिंशन में में कुछ मैं मिला डॉक्टर को पूरी स सक्षा रही है तो ऑंको इन उनको पुछा गया उसक्राइऊ मैंध कि यह जो केंडिडेट है टे Vikt गी खाने से मेंडिडेट के रहा है उनके साथ कौन गारजियन आये हैं वो आ जाईए उनकी तबियत थोड़ी सी बिगर गई है इसलिए कौन गारजियन उनके साथ हैं वो आ जाईए हैं यहां पे तो उनके साथ उनके गारजियन गए थे वो गारजियन तुरंट वहां पे आ गए उनको भी अंदर लेके गए और गारजियन के पास बैग था दोस्तो उस बैग की तलाशी हुई उसमें बीपी की गोलिया मिल गई और वो बहन जो है उसको वहीं पे अन्फिट करके उनको घर भेज दिया गया और यदि वहाँ पर यदि कोई भाई होता तो बता रहा हूँ भाई सब पिटाई भी होती उसके तो ऐसा काम नहीं करना है चोटी से लापरवाई जो है उसमें अन्फिट हो गई वो मार्क्स विभात अच्छे थे अब इनका दूसरा पॉइंट क्या है एल्बो का उनका प्राभलम है तो एल्बो का प्राभलम जो है वो एक्ससाआ़ज करके ठीक हो जाता है यह देखिए सर मुझे इसमें रिमेडिकल मिला है और डॉक्टर ने पॉइंट में लिखा है बिल डिफॉर्मिटी फिफ्ट फिंगर बिल डिफॉर्मड अब बिल डिफॉर्मड देखें मैडिकल टरम है ये क्या है तो आपका सीधा सा सिंपल हिसाब है कि कम्प्लीट मैडिकल चेक अप यदि आप करवा कर देखते हैं तो इन सब से आप बच सकते हैं क्योंकि ग्रिप करने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है लेकिन जो डिफॉर्मड है वो नहीं लिया जाएगा ये देखें ये जो है ये सरजरी है पुरानी पेट पे सरजरी है तो सरजरी पुरानी जितनी भी सरजरी है चोटे है उसमें एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है कैलोईड नहीं होना चाहिए यदि पुराना पाट भी होना पड़ेगा कुछ पॉइंट ऐसे होते हैं कि जिनसे आप बच सकते हैं उनका ट्रीटमेंट नहीं है ये साफ नहीं हुआ साफ नहीं हुआ आउट हो गया जबकि ये चोटे टैटू जो होते हैं इसके लिए जल्द ही हम स्किन स्पैसलिस्ट जो है जो आपके वीटी लीगो और इस सब का ट्रीटमेंट करते हैं उनका हम जल्द ही वीडियो इंटर्व्यू वीडियो लेकर आ रहे हैं उसमें ये आपके डाउट सम क्लियर करेंगे कि ये चोटे टैटू जो है वो लेजर से साफ क्यो नहीं हो पाते हैं ये वेट का पॉइंट देखिए आपका वेट जो है इसके अनुसार होना चाहिए ये मेल का है मेल बिल्कुल मेल का है अब ये देखिए हाइट ये आपका 170 है 170 हम नॉर्मल हाइट यहां पे लिए हैं 18-22 ये आप हैं तो 52-64 किलो तक आपका मानने हो जाएगा अब ये आपका 51 है तो भी आप अन्फिट है औ ये एवरेज वेट आपका होना चाहिए तो वेट आपका प्रॉपर रहना चाहिए ये फिमेल का है ये चार्ट और ये गाइडलाइन ये आपको चाहिए तो आप एक वाटसप मैसज हमें कर देना आपको गाइडलाइन मिल जाएगा पीडिएफ मिल जाएगा उसका और गू चाहिए लेकिन इसमें भी महिलाओं के लिए एक क्लोज और लग जाता है कि उनका 45 आर पिएफ में 45 का क्लोज था राजस्तान पुलिस में 45 का क्लोज है कि 45 मिनिमम होना चाहिए महिलाओं के लिए 45 से कम है तो वो आउट हो जाएंगी अब यह Medikal Guiding लाइशघा में जो है मैं आपको बता दूँ कि Medri Medical का जो Guiding है few examples are being cited for the guidance of review medical board अब इसमें देखें कार्डिक केस है उसमें जो है ECG, ECO ये सब हम आपके हमारे सेंटर पे एक एंडिरेट्स आते हैं medical के लिए उनका ECG उसी package में शामिल होता है ECG हम करवा के देखते हैं अब यहां पर देखिए जो ये chest से अब एक्सरे chest भी आपका होता है हम भी करवा के देखते हैं एक्सरे chest PAV vascular defect of varicose vein vascular malformations होता है color doppler होना चाहिए ऐसा एक Kolkata high court का माननी एक Kolkata high court ने निर्ने किया है इसी भरती में कि candidate जो है वो varicose vein का point था उनका color doppler किये बिना उनको unfit कर दिया गया तो उनका माननी एक Kolkata उचने आले ने फैसला दे दिया कि इनका color doppler करवाया जाए और उसके बाद इनको बताया जाए ये fit है ये unfit है तो वो candidate जो है जीत जाते हैं तो वो भी आपके साथ में शामिल हो जाएंगे क्योंकि उन्होंने बाहर अपना color doppler करवा के देखा है उसमें वो normal है अब आख वाला देखिए आख का लेजर जो है आपको लेजर मानने नहीं है बता देता है लीजर जो है वो बिल्कुल तलवार लटक रही है यदि कोई color blind है तो उस पर तलवार लटक रही है color blind यदि fit हो गया है जैसे राजस्तान का एक candidate color blind fit हो गया वो select भी हो गया है अब उसका दोस्त जो है वो कहता है कि मैं बिल्कुल लास्ट वाला जो point का डिजिट है उसमें मैं रहा हूँ या मैं IU सीमा के वज़े से रहा हूँ या मैं जो part A के marks है उसकी वज़े से रहा हूँ और मुझे पता है कि एक candidate color blind था और वो color blind fit हुआ है जबकि वो पहले unfit हो चुगा है वो साथ में वो दोड़ के तयारी करते हैं अब देखे हम ऐसी practice को हम बढ़वा नहीं देते हैं कभी हम उसकी पुष्टी भी नहीं करते लेकिन जब कोई परेशान होकर एक candidate हमें रास्ता पुष्टा है तो हमारा भी फर्ज बनता है कि हम उसे रास्ता बताएं कि यदि कोई गलत तरीके से गलत practice कोई जिसको कहते हैं कि कोई favor लेके कोई भाईबंदी करके या कोई पक्षपात पूर्ण रवईया हुआ है तो किसी का हक नहीं मारा जा सकता है यदि एक candidate unfit होता तो इस साथी का number आ जाता जो अभी लड़ रहा है अभी दिल्ली जा रहा है अभी धरदर जा रहा है all medical fit वाली मुहिम में भी जुड़ा हुआ है तो हमने उनको रास्ता बता दिया कि आप क्या कर सकते हैं उसका आप follow कीजिए करवाई आपके पास यदि प्रूफ है concrete evidence है आपके पास मैं आप बिल्कुल करवाई कर सकते हैं और उस पे करवाई होगी बियस अफ ट्रेड्समन में ऐसे हुआ candidate एक दिसंबर से सबी साथियों नहीं चा सकती है यह आपको अपनी यूगगेता और दम पर इसको पाएंगे तभी आप इसको कर पायेंगे वरना आपको बता देता हूँ कि आप रुप नहीं पायेंगे वहां पर आप इड़ी सको जौब समझते हैं तो कभी नहीं रुप पाएंगे मैं वीडियो में अपने घर के लिए उसकी मदर जो है फैमिली वाले जो है उसकी मदर ने हमसे बात की और उसका नमबर दिया कि आप इस बच्चे से बात कीजिए ये कहीं कुछ कर ना ले उससे जो बात हमारी हुई है वो आप सुनेंगे खुद आपको पता चल जाएगा कि वर्दी जो है वो वर्दी तो नशा है वर्दी तो जुनून है तो यदि आपको वर्दी मिली है तो इसको जौब नहीं समझना है कभी आप दोस्तो किसी को ये नहीं कहना कोई आपको पूचे की तरी नौकरी लग गई बोलना नौकरी नहीं लगी है मुझे वर्दी मिली है और मैं अब वर्दी ही पहना और घर जब भी फौजी पका फौजी जो होता है वो जब पहली बार छुटी आता है तो वो वर्दी में ही आता है देखें तो वर्दी में लिया आपको तो उसको जाब नहीं समझना है दोस्तों मैं बार बार इसलिए आपको कहता हूं कि वहां बहुत सारे लोग परे आने देंगे लेकिन हम आधे घंटे तक भी बात करते हैं उस कंडिडिट को आप देखे आप सुनेंगे आपको मज़ा आ जाएगा कि क्या ऐसा भी होता है जो अभी कह रहे हैं कि हमें सेलेक्ट करो हमें सेलेक्ट करो और मैडिकल फिट दो फलाना दो ये दो वो दो वो बाद म में वहां जाके कहता है रहे छोड़ दो मुझे जाने दो भाई मुझे घर जाने दो मुझे घर जाना है वो भी आपको देखने मिलेगा अब देखिए आँक का पॉइंट है उसको भी हम बता देते हैं आपको कि आई सर्जरी जो है लेजिक लेजिक भी नहीं है लेजिक पी DME में पॉइंट मिलने से पहले आप लेजिक करवा लें, आप फिट हो सकते हैं, लेकिन एक बार आप को DME में I6Y6, 6Y9 वाले, 6Y12 ये पॉइंट आपको मिल गए और आपको सिविल डॉक्टर ने कहा कि ये तो आपका आँख का वाकई पॉइंट है, आप लेजर करवा लेजे केंडिडेट में उसको ट्रेनिंग से आउट कर दिया था, क्योंकि उसको लेजिक वहां पे पकड़ में आ गया, एक केंडिडेट आईटी वीपी का एक उधारन बता देता हूं आपको, कि जिसमें केंडिडेट जो है, उसको गोलिया जो है, उसकी निशाने पर नहीं लगत गया, या कोई फेवर लेके फिट हो गया, 6 बटा, 18 उनको बाहर का रास्ता दिखा दिया गया, वर्दी उतरवा दी गई, तो ऐसा कोई गलती नहीं हो जाए दोस्तों, यदि आपके, आपने कुछ ऐसा किया है, तो उन सब चीजों को बड़ा गोपनिया रखना होगा, और तलवार आपके उपर हमेशा उसके लटकती रहती है, और यदि आपको पता चलता है कि कोई ऐसा गलत प्रैक्टिस का इस्तेमाल करके सेलेक्ट हो गया है, और आप बचे हुए हैं, उसकी जगह आपका नमबर आना था, तो आप कारिवाई कर सकते हैं, इसके लाबबा बहु तलवार आपको पता है।